अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। सो गाइस आज की वीडियो के लेके आ चुका हूँ आपके लिए एक कंपैरिजन वीडियो। अब काफ़ी दोस्त बोलेंगे कि यार कंपैरिजन वीडियो किस चीज़ की, तो आप थंबनेल देख के आपको पता चल ही गया होगा। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको HW12 को और FK88 को कंपेयर करने वाला हूँ, कौन सी बेस्ट स्मार्ट वॉच है इस प्राइस के अंदर। बाकी गाइस प्राइस की बात की जाए इन दोनों की प्राइस की, जो FK88 है इसकी तकरीबन 7300 कुछ रुपए प्राइस है। और बात की जाए HW12 की, तो इसकी जो प्राइस है मार्केट के अंदर वो कुछ 4500 रुपये चल रही है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं ये सारा आपको डिटेल ही बताऊंगा कि कौन सी वॉच आपको लेनी चाहिए, कंपेयर करेंगे। और जो मेरे पास अभी वॉचेस पड़ी हुई हैं FK88 और ये HW12, तो आज दोनों को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि कौन सी वॉच हमें ज़्यादा बाय करनी चाहिए, FK88 bye करनी चाहिए या HW12 bye करनी चाहिए। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, मैं आपको पूरी चीज़ें बताऊंगा, जो जो चीज़ें हैं वो उसमें सारी आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो चलिए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ओके गाइस, बात की जाए अब इस दोनों के वॉचेस की, तो गाइस बात मैं जब पहले से जो इसकी शुरू करूंगा वो शुरू करूंगा इनके डिस्प्ले से। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस जो मेरे पास HW12 है ये है 40 mm, जो कि 44 mm नहीं आता, ये 40 mm आता है, ठीक है। अब बात की जाए FK88 की, जो कि है 44 mm का डायलर है, काफ़ी बड़ा डायलर है और ये एक छोटा डायलर है। तो गाइस अब डिफरेंट ये है कि गाइस काफ़ी लोगों को बड़ा डायल पसंद आता है और काफ़ी लोगों को छोटा डायल पसंद आता है। अगर आपको छोटा डायल पसंद है तो आप HW12 के ऊपर जा सकते हो। अगर आपको बड़ा डायल पसंद है तो मैं आपको फुली रिकमेंड करूंगा आप FK88 purchase कर लो, इसका काफ़ी बड़ा डायल है और काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये एक डिफरेंट है। बाकी बात की जाए डिस्प्ले की, तो गाइस डिस्प्ले में कोई फ़र्क नहीं है, बिल्कुल दोनों का सेम ही डिस्प्ले है। बट क्योंकि ये एक 44 mm का डायल है तो इसी वजह से बड़ा है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है इसका डिस्प्ले। तो ये FK88 को मैं वोट देना चाहूँगा डिस्प्ले के अंदर, क्योंकि ये मुझे तमाम बेहतरीन लगा और HW12 का भी मोर देन इनफ है। तो ये डिस्प्ले की बात है। बाकी बात की जाए अब वॉच फेसेस की, जो कि बड़ा एक डिफरेंट है। तो HW12 में आपको तकरीबन कुछ 5 से 6 वॉच फेसेस मिल जाते हैं, बाकी इसके ऐप में है तो वो भी इतने खास नहीं है। बाकी बात की जाए FK88 के वॉच फेसेस की, तो इधर आपको बहुत सारे वॉच फेसेस मिल जाते हैं, कुछ 25 के अराउंड वॉच फेसेस मिल जाते हैं और इसके ऐप के अंदर भी आपको वॉच फेसेस मिल जाएंगे। तो ये वॉच फेसेस के मामले में बात की जाए तो मैं आपको FK88 को वोट देना चाहूँगा, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है और तमाम मुझे अच्छी बात लगी। तो मैं वॉच फेसेस के दौरान FK88 को वोट देना चाहूँगा। अब बात की जाए इन दोनों की बैटरी बैकअप की, तो गाइज जो कि HW12 है इसका जो बैटरी बैकअप है वो कुछ 2 से 3 दिन का है। और बात की जाए FK88 की, उसका तकरीबन 4 से 5 दिन का बैटरी बैकअप है, क्योंकि ये एक बड़ी वॉच है इसी वजह से इसका बैटरी बैकअप इतना खास है। और HW12 का भी 2 से 3 दिन आप यूज़ कर सकते हो अगर आप कनेक्ट करते हो मोबाइल के अंदर। बाकी आप अगर आपको FK88 का बैटरी बैकअप चाहिए तो गाइस वो भी तकरीबन आप 5 दिन आराम से निकल जाएंगे FK88 में। तो ये बैटरी बैकअप का डिफरेंट है। बाकी बिल्कुल वॉचेस सेम है, मोर the feature जो कि heart rate monitor, sleep monitor, जो जो भी चीज़ें हैं दोनों वॉचेस के अंदर है और जो जो फीचर्स हैं वो भी दोनों वॉचेस के अंदर है। अब जो एक मेन बात है वो है जी इसके दोनों के डायलर्स, जो कि इनका मेन्यू, जो कि HW12 का मेन्यू स्टाइल है वो काफ़ी स्मूथ है गाइस। और जो कि बात की जाए FK88 का तो उसका इतना स्मूथ नहीं है, मैं ये आपको बता दूं। जो इसका दूसरा FK88 में जो आपको डायलर मिलता है वो बिल्कुल स्मूथ है, मैं मानता हूँ वो काफ़ी अच्छा है। बट मुझे जो कि आप बोलोगे अगर मेन्यू को वोट देना चाहूँगा तो मैं HW के मेन्यू को वोट देना चाहूँगा, जो कि एक काफ़ी अच्छा है और मुझे काफ़ी पसंद है, बिल्कुल एप्पल वॉच की तरह। तो ये इनके दोनों के प्रॉन और वो हैं फीचर्स हैं। तो अगर अब आप बोलोगे कि हम कौन सी वॉच बाय करें, गाइस मेरी तरफ से दोनों वॉचेस बेस्ट हैं। और जो कि FK88 है ये कुछ 7300 के करीब है। तो अगर आपको बड़ा डायलर चाहिए और बहुत सारे वॉच फेसेस चाहिए तो आप इजीली FK88 को बाय कर सकते हो। अगर आपको छोटा डायलर चाहिए और अच्छी वाली वॉच चाहिए तो आप HW को बाय कर सकते हो। तो गाइज ये दोनों वॉचेस अवेलेबल हैं URF Mart के ऊपर, तो आप जाके इजीली वहां से परचेस कर सकते हो। अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई भी परेशानी, कोई भी चीज़ें पूछनी है तो आप मेरे नंबर पे भी राब्ता कर सकते हो। मेरा ये वाला व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा होगा, बाकी गाइस मैं आपको उधर जाके बता दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और आपको कैसा लगा कंपैरिजन वीडियो वो भी नीचे कमेंट्स करके बता दीजिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। Thanks for watching and अल्लाह हाफिज़।